नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजिंक्य, आप सभी का स्वागत करता हूं Truck Talks के इस नए एपिसोड में। आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं BharatBenz की ओर से लॉन्च की गई आठ नई ट्रक्स के बारे में। साथ ही में दो बसेस भी लॉन्च की गई है BharatBenz की ओर से, उनके बारे में भी हम वीडियो के एंड में बात करेंगे, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखना दोस्तों। दोस्तों BharatBenz को भारत में 10 साल सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुके हैं, तो इसे अवसर को सेलिब्रेट करने के लिए BharatBenz ने अपनी 10 नई गाड़ियां लॉन्च की है, जिसमें रिजिड सेगमेंट में चार गाड़ियां हैं, rigid tipper सेगमेंट में चार गाड़ियां हैं और साथ ही में दो नई buschassis को भी BharatBenz ने लॉन्च किया है। आइए एक एक गाड़ी के शॉर्ट में डिटेल्स जान लेते हैं दोस्तों। BharatBenz के रिजिड ट्रक सेगमेंट में चार नई ट्रक्स लॉन्च की गई है, जो है 2623R जो कि एक आठ पहिए वाली ट्रक है, उसी के साथ साथ 3123R जो कि एक दस पहिए वाली ट्रक है, साथ ही में 3828R जो कि एक 12 पहिए वाली ट्रक है और ये ट्रक काफी खास है, इसके बारे में आपको आगे पता चलेगा। और आखिर में है BharatBenz की 4828R जो कि एक 16 चक्के की गाड़ी है। दोस्तों बात करें BharatBenz की 2623R इस गाड़ी की, तो इस गाड़ी का जीवीडब्ल्यू यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट है 25,500 केजीज यानी कि साढ़े पच्चीस टन का। ये जो गाड़ी है तीन एक्सल में आपको देखने के लिए मिल जाएगी और ये आठ टायर वाली गाड़ी है जिसमें सिंगल टायर का लिफ्ट एक्सल दिया गया है। इस गाड़ी को आप ड्यूअल जीवीडब्ल्यू पर ऑपरेट कर सकते हैं, यानी कि ग्राहकों को काफी ज्यादा फायदा इसमें होने वाला है। इस गाड़ी में 24 फीट और इकतीस दशमलव छह फीट के डेक लेंथ ऑप्शंस अवेलेबल है, तो इस गाड़ी को आप बहुत सारे एप्लीकेशंस में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इस ग्राफिक में देख सकते हैं कि सिक्स बाई टू के एक्सल कॉन्फ़िगरेशन के साथ ये गाड़ी आती है, जिसमें तीन एक्सल दिए गए हैं, जिसमें एक सिंगल टायर वाला लिफ्ट एक्सल है जो इसे खास बनाता है और ये गाड़ी आठ पहियों की होने वाली है जो आपको साढ़े पच्चीस टन का ग्रॉस वेट प्रदान करती है। दूसरी गाड़ी है BharatBenz की थ्री वन टू थ्री यानी कि इकतीस तेईस आर. इसका जीवीडब्ल्यू है इकतीस हजार केजी का यानी कि इकतीस टन का। ये भी एक तीन एक्सल वाली गाड़ी है, दस टायर्स में आती है, जिसमें ड्यूअल टायर लिफ्ट एक्सल दिया गया है। इसका भी एक्सल कॉन्फ़िगरेशन सिक्स बाई टू का है, जिसमें आपको डबल टायर का हैवी लिफ्ट एक्सल जो है वो दिया गया है और इस गाड़ी को भी आप ड्यूअल जीवीडब्ल्यूज पर ऑपरेट कर सकते हैं, यानी कि एक्सल ऊपर करके और एक्सल नीचे करने पर। ये गाड़ी 25 फीट, 29 फीट और 32 फीट के डेक लेंथ ऑप्शंस में अवेलेबल है। आप हमारे बनाए गए इस रिप्रेजेंटेटिव ग्राफिक में देख सकते हैं कि गाड़ी में तीन एक्सल दिए गए हैं, जिसमें डबल टायर वाला लिफ्ट एक्सल दिया गया है जो इसे 31 टन का जीवीडब्ल्यू प्रदान करता है। तीसरी गाड़ी है BharatBenz की 3828R और दोस्तों ये गाड़ी काफी खास है और पहली बार भारत में हमें एक 12 पहिए वाला ट्रक डबल टायर के लिफ्ट एक्सल के साथ देखने के लिए मिलने वाला है। इसका जीवीडब्ल्यू यानी कि ग्रॉस वेट है 38 टन का। ये जो गाड़ी है चार एक्सल में आती है, जिसमें 12 टायर दिए गए हैं, जिसमें ट्विन स्टीयर मैकेनिज्म के साथ एक डबल टायर वाला लिफ्ट एक्सल दिया गया है। आप ग्राफिक्स में देख सकते हैं कि इसमें सिंगल टायर वाला स्टीयरेबल एक्सल आगे दिया गया है, साथ ही में डबल टायर वाला लिफ्ट एक्सल भी पीछे की ओर दिया गया है, जो इसे मल्टीपल एप्लीकेशंस के लिए काबिल बना देता है दोस्तों। और पहली बार भारत में आप ऐसे कॉन्फ़िगरेशन के साथ कोई ट्रक देख रहे हैं।
ये गाड़ी 26 फीट के डेक लेंथ के साथ आती है और 38 टन का ग्रॉस वेट प्रदान करती है। ये गाड़ी आपको कैसी लगी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मुझे तो काफी अनोखी लगी है दोस्तों। अगली गाड़ी है BHArat BENZ की सबसे बड़ी रिजिड ट्रक यानी कि BHArat BENZ की 4828R। 16 चक्के की ये गाड़ी है जो इसे 47.5 टन का जीवीडब्ल्यू यानी कि ग्रॉस वेट प्रदान करती है। टोटल 5 एक्सल में जो है आपको ये गाड़ी देखने के लिए मिल जाएगी, जिसमें डबल टायर का लिफ्ट एक्सल दिया गया है, साथ ही में आगे की ओर सिंगल टायर वाला स्टीयरेबल एक्सल दिया गया है। डुअल जीवीडब्ल्यूज पर आप इस गाड़ी को ऑपरेट कर सकते हैं। ये गाड़ी 30.3 फीट के डेक लेंथ में अवेलेबल है, जो इसे कई सारे हैवी एप्लीकेशंस के लिए काबिल बना देती है दोस्तों। बात करें इंजन्स की तो 2623R और 3123R इन दोनों मॉडल्स में BHArat BENZ का OM nine twenty six six cylinders in line 7.2 litre का यानी कि 7200 सीसी का diesel B S six compliant engine लगाया गया है, जो इसे 180 किलोवाट यानी कि लगभग 240 एचपी की ताकत और 850 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करते हैं। साथ ही में BHArat BENZ की 3828R और 4828R यानी कि 12 चक्का और 16 चक्का गाड़ियों में OM nine twenty six six cylinder in line 7.2 litre का यानी कि 7200 सीसी का diesel B S six compliant engine लगाया गया है, जो इसे 210 किलोवाट यानी कि लगभग दो सौ इक्यासी एचपी की ताकत और 1100 न्यूटन मीटर्स का भारी भड़कम टॉर्क प्रदान करते हैं। दोस्तों गाड़ियां हाल ही में लॉन्च की गई है तो इनकी एग्जैक्ट प्राइसिंग हमारे पास नहीं है, लेकिन फिर भी इनकी APPROXIMATE PRICING की डिटेल्स हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में दी है, आप वहां जाकर इनकी प्राइसिंग के बारे में जान सकते हैं या फिर आज ही आपके नजदीकी BHArat BENZ के शोरूम अथवा डीलरशिप में विजिट कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों चार गाड़ियां तो हो गई, आइए जानते हैं अगली चार गाड़ियों के बारे में। ये गाड़ियां BHArat BENZ के heavy duty rigid tipper segment की गाड़ियां है, यानी कि आसान भाषा में रोड ट्रांसपोर्टेशन टिपर्स। इसमें टोटल चार मॉडल कंपनी ने लॉन्च किए हैं, वो है अट्ठाईस तेईस आर टी, पैंतीस तेईस आर टी, बयालीस अट्ठाईस आर टी और अड़तालीस अट्ठाईस आर टी। आर टी यानी कि रिजिड टिपर। दोस्तों इन सभी गाड़ियों की खास बात यह है कि इन सभी गाड़ियों में आपको फुल स्लीपर कैबिन दिया गया है। पहला मॉडल है BHArat BENZ की अट्ठाईस तेईस आर टी। दोस्तों 10 चक्के का ये टिपर है जो इसे 28 टन का ग्रॉस वेट प्रदान करता है, जिसमें आपको 15.5 फीट लंबी लोड बॉडी मिल जाती है और इसका एक्सल कॉन्फ़िगरेशन है सिक्स बाय फोर का। दूसरा मॉडल है BHArat BENZ की 3523 rt। इसका ग्रॉस वेट है 35 टन का और इसमें सिंगल टायर वाला लिफ्ट एक्सल दिया गया है और ये एक 12 चक्के की गाड़ी है। इसमें साढ़े बीस फीट लंबी लोड बॉडी दी गई है और इसका एक्सल कॉन्फ़िगरेशन है एट बाई टू। तीसरा मॉडल है BHArat BENZ की 4228 rt। दोस्तों 14 व्हीलर जो है ये ट्रक होने वाली है, जो इसे 42 टन का ग्रॉस वेट प्रदान करती है। इसकी जो लोड बॉडी है 23 फीट की लंबाई में आती है और 14 चक्के की जो ये गाड़ी है सिंगल टायर के लिफ्ट एक्सल के साथ दी गई है, जो इसे 42 टन का ग्रॉस वेट प्रदान करती है। और आखिरी गाड़ी है BHArat BENZ की 4828 rt, जिसका जीवीडब्ल्यू है 47.5 टन का और इसमें भी आपको 23 फीट लंबी लोड बॉडी दी गई है। टेन बाय फोर के एक्सल कॉन्फ़िगरेशन के साथ ये गाड़ी आती है, जिसमें डुअल टायर लिफ्ट एक्सल दिया गया है। दोस्तों दोस्तों फिलहाल हमारे पास बस इतनी ही जानकारी इन टिपर्स के बारे में उपलब्ध है। जल्दी हम इन पर काफी डिटेल वीडियो बनाकर आप लोगों के लिए लाएंगे। तो दोस्तों इन 8 ट्रक्स के साथ साथ पैसेंजर सेगमेंट में BHArat BENZ ने दो नई बस चेसिस को भी लॉन्च किया है, जो है 914 और 2824 बस चेसिस। इसमें जो 914 बस चेसिस है वो ग्राहकों के लिए शॉर्टर व्हील बेस यानी कि 4250 मिलीमीटर के कम व्हील बेस के साथ भी अवेलेबल है, जिसमें अधिक कंफर्टेबल पैराबोलिक सस्पेंशन, अधिक सेफ्टी के एंटी रोल बार के साथ दिया गया है। और जो इनकी 1824 चेसिस है, जो एक साढ़े तेरह मीटर लंबी चेसिस है, यानी कि साढ़े तेरह मीटर लंबी स्लीपर या सीटर बस इस पर आप बना सकते हैं, जो कि खासकर इंटरसिटी एप्लीकेशंस को ध्यान में रखकर बनाया गया है। इसमें रिटार्डर के साथ साथ फुल एयर सस्पेंशन दिया गया है, जो इस बस चेसिस को काफी खास बना देता है दोस्तों। तो कंपनी को भारत में सक्सेसफुली 10 साल कंप्लीट हो चुके हैं और इस अवसर पर कंपनी ने 10 नई गाड़ियां भारत में लॉन्च कर दी गई है, जो काफी खूबसूरत है। स्पेशली इनके रिजिड ट्रक्स में 3828 और 2623 ये प्रोडक्ट्स, जो कि 8 टायर और 12 टायर में एक काफी अलग कॉन्फ़िगरेशन देते हैं। यानी कि आप मेरे जैसे ट्रक फैन की नजर से अगर देखेंगे तो ये कॉन्फ़िगरेशन भारत में मुझे पहली बार देखने के लिए मिला है 3828R में, जिसमें 12 चक्के के ट्विन स्टीयर मैकेनिज्म के साथ साथ लिफ्ट एक्सल डबल टायर का जो है पीछे दिया गया है, जो इस ट्रक को वन ऑफ अ काइंड बना देता है। दोस्तों हमारे एक सब्सक्राइबर शुभम व्यास जी ने इस वीडियो का कई दिनों से मेरे पास रिक्वेस्ट किया था कि भाई BHArat BENZ की नई लॉन्च की गई ट्रक्स पर वीडियो बनाइए, तो भाई ये वीडियो खासकर आपके लिए। दोस्तों वीडियो में कई जगह पर आपको Truck Talks का जो है बड़ा वाटरमार्क देखने के लिए मिल गया होगा, तो वो एक रीज़न की वजह से हमने डाला है। पिछले कई महीनों से हम देख रहे हैं कि हमारी वीडियोस के जो है स्क्रीनशॉट्स लेकर कई सारी जगहों पर जो है इस्तेमाल किए जा रहे हैं, वीडियोस में, पोस्ट में, यहाँ वहाँ। तो हमारी जो टीम है, हालांकि इतनी बड़ी टीम नहीं है, 3-4 लोगों की टीम है जो हमारी वीडियोस को एडिट वगैरह करते हैं। हालांकि वॉइस ओवर तो मैं खुद करता हूँ, लेकिन एडिटिंग, ग्राफिक डिजाइनिंग अलग-अलग बंदे हमने जो है हायर किए हुए हैं, जिनकी मेहनत जो है ऐसे कॉपी करके, मतलब कॉपी नहीं कह सकता मैं, जो यूज़ करने के बाद जो मेरे को लगता है कि उनकी मेहनत को जो है ये ब-, ये नहीं होता, सपोर्ट नहीं होता ये सब चीज़ें। तो इसी वजह से जो है हमने वीडियोस में जो है बड़े-बड़े वाटरमार्क्स लगाना इस्तेमाल किया है, क्योंकि अगर सामने वाला आदमी अगर क्रेडिट देता है तो ठीक है भाई, तो, तो हमारी मेहनत का कुछ, अ, ब-, ये भी लगता है हमें कि भाई हमने सच में मेहनत की है कि सामने वाला क्रेडिट भी दे रहा है। कई सारे चैनल्स हैं जो हमारा कंटेंट इस्तेमाल करके क्रेडिट भी देते हैं, तो हमें उनसे कोई शिकवा नहीं है। लेकिन कई सारे ऐसे चैनल्स भी मैंने देखे और ऐसे पेजेस भी मैंने देखे हैं इंस्टा पर, फेसबुक पर, जो हमारे वीडियोस के स्क्रीनशॉट्स जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। इसलिए हमने एक, अ, मेरी जो 4-5 लोगों की टीम है, हमने डिसाइड किया कि भाई हम आज, आज से हमारी वीडियोस में जो है हम वाटरमार्क्स का इस्तेमाल करेंगे, जिससे जो क्रेडिट देने वाला बंदा है वो क्रेडिट तो दे ही देता है, कोई इशू नहीं है हमें उन लोगों के साथ। लेकिन जो क्रेडिट नहीं देने वाले बंदे हैं, जिनसे कई बार हमने रिक्वेस्ट कर करके, अ, क्रेडिट भी, अ, देने के लिए कहा है, वो उन, उन प्रॉब्लम से बचने के लिए हमने किया है। एंड इसकी वजह यही है कि हमारे एडिटर्स जो मेहनत कर रहे हैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग में, वीडियो एडिटिंग में, उनकी मेहनत को प्रॉपर जस्टिस मिले, यही हम कहना चाहते हैं। अ, तो कैसी लगी आपको ये BHArat BENZ की 10 नई ट्रक लॉन्च की वीडियो, हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। ऐसी वीडियोस देखने के लिए Truck Talks को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs, Truck Talks, spreading all the love about trucks. जय हिंद।
आगे काम ही नहीं है तो क्या करेगा? खाली बैठ जाएगा।
अब ये।